श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। तो कैसे हैं आप लोग? तो कल शुक्रवार की प्रदोष है और आपको शुक्र प्रदोष का ये धन संपदा का अचूक उपाय जरूर करना है। पूज्य गुरु जी की कथा से ही आपको ये उपाय समझाने का प्रयास कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। आपको क्या करना है कि आपको एक चक्षु नारियल, मतलब जिसमें एक आंख होती है, वो वाला आपको नारियल ले लेना है और साथ ही आपको एक बेलपत्री लेना है। अब आपको जो आपने नारियल लिया है उसके साथ में जो आपने बेलपत्री ली है, उन दोनों को आपको जहाँ पर आप धन रखते हैं, मतलब अपने पैसे रखते हैं, जैसे तिजोरी में या गल्लक में या कहीं पे पेटी वगैरह में, वहाँ पर आपको इस नारियल को रख देना है। अब रखने के बाद आपको उसे एक दिन वहीं रहने देना है। फिर दूसरे दिन आपको उसे, मतलब शनिवार के दिन आपको उसे निकाल लेना है और पूरे घर में घुमाकर आपके पास में जहाँ कहीं भी गणेश जी का मंदिर हो, जहाँ पर दुर्वा उन्हें चढ़ती हो, वहाँ पर जाकर आपको उस नारियल और बेलपत्री को समर्पित कर देना है। और गणेश जी के मंदिर से आते समय आपको एक दुर्वा वापस गणेश जी के मंदिर से लेकर अपने घर की ओर आ जाना है। घर की ओर आने के बाद आपको जो आपने ध्रुवा ली है उसे आपको आपके मेन गेट की जो डेली होती है वहाँ पर छुआना है और वैसे की वैसी आपको वो ध्रुवा ले जाकर अपनी तिजोरी या अलमारी जहाँ पर आप अपना धन रखते हैं वहाँ पर आपको रख देना है। मात्र शुक्रवार की प्रदोष के दिन ये उपाय करने से आपके घर में धन संपदा की कमी कभी नहीं आती है और जो धन की कमी आपके घर में हो रही है या धन से रिलेटेड जो आपको परेशानी हो रही है वो भी हमेशा के लिए आपकी दूर हो जाती है। तो उम्मीद है ये छोटा सा उपाय आप समझ गए होंगे। तो कल जो योग बन रहा है शुक्रवार के प्रदोष का, आप सभी को ये उपाय जरूर करना है।